नमस्कार दोस्तों, Silent Knowledge चैनल में आपका फिर से स्वागत है। कोई भी व्यक्ति किसी भी समस्या से जूझ रहा है और वो उसका हल चाहता है तो वो अपनी Date of birth की प्रेडिक्शन हमसे करवा सकता है। ऊपर लिखे WhatsApp नंबर के साथ कांटेक्ट करें। आज हम एज ईयर के बारे में जानेंगे, उम्र का वर्ष। जैसे अगर अभी आपकी उम्र का पैंतीसवां वर्ष चल रहा है तो तीन पाँच प्लस आठ नंबर आपका एज ईयर आ जाएगा। ये एज ईयर हर वर्ष बदलता रहता है। अब इस एज ईयर का क्या प्रभाव पड़ता है, आइए जानते हैं। जैसे मान लें कि किसी की उम्र अभी चौबीस वर्ष है तो दो प्लस चार छः नंबर अंक शुक्र ग्रह का आपका उम्र का वर्ष आ जाएगा। शुक्र मीडिया, लग्जरी, खूबसूरती के अंक हैं, तो इस वर्ष शुक्र आकर्षण बढ़ाएंगे, खूबसूरती पसंद आएगी, ब्रांडेड वस्तुएं अच्छी लगेंगी, अपोजिट सेक्स की ओर झुकाव होगा, कोई खूबसूरत गिफ्ट भी मिल सकता है या आप खरीद सकते हैं, गीत संगीत एक्टिंग में रुचि जागेगी, रोमांटिक मूवीज देखने का मन करेगा। मतलब शुक्र के जो भी गुण हैं वो आप पर इस वर्ष हावी रहेंगे। लेकिन अगर इसी इंसान की जब सताईस वर्ष की उम्र शुरू होगी तो उसमें एज अंक नौ आएगा, जो कि मंगल का अंक है, अग्नि तत्व है, जो जोश, क्रोध, एक्शन को बढ़ाता है। तो जहां आप चौबीस की उम्र में रोमांटिक मूवीज देखते थे, शौक था, अब मार धाड़, क्राइम, एक्शन वाली मूवीज़ देखना शुरू कर देंगे। और अगर आप गेम्स खेलते हैं तो वो भी एक्शन, मार धाड़ वाली होंगी। तो आपने देखा कि कैसे एक इंसान का स्वभाव उम्र के हिसाब से बदलता जाता है। इसके साथ और भी बहुत सारी चीज़ों को देखा जाता है। जैसे मान लो आपका मूलांक पाँच है और एज ईयर आपका नौ आ रहा है, तो आप जो भी मारधाड़ वाली मूवीज़ देखेंगे या कुछ एक्शन करेंगे वो आपकी मौज मस्ती के लिए होगा, क्योंकि पाँच नंबर बुध मौज मस्ती का ग्रह है। लेकिन अगर आपका मूल अंक नौ है, भाग्य अंक नौ है, पर्सनल ईयर भी नौ है, ऐसा कुछ नौ नौ ही आ जाता है। और कहीं आपका मूल अंक चार है और भाग्य अंक नौ है और एज ईयर भी नौ आ रहा है, तो फिर इंसान का मन लड़ाई झगड़ा, विवाद, एक्शन की ओर हो सकता है। ये इंसान किसी को हर्ट भी कर सकता है और ख़ुद भी हर्ट हो सकता है। तो दोस्तों, बताने को तो बहुत कुछ है, जैसे जैसे वीडियो आगे बनते जाएंगे मैं धीरे धीरे सब कुछ बताता जाऊंगा। आप हमारे साथ बने रहिए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, जिससे हमारे वीडियो आप तक जल्दी और सीधे पहुंच सकें। तो आज के लिए इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।